हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चानल आज हम फॉर्टक्स ब्लाउच की स्टीचिंग देखेंगे यह हमने पिछले वीडियो में इसका मेजरमेंट ले आता हमने यह फ्रेंड साइड को फॉर्टक्स के निकाले ताब हम दुसरे साइड को भी हम इस तरह से टक्स निकालेंगे यह यहां पर हम इस तरह से ने से मुई इस तरह से दूसरे पर्स में हम इसका टक्स निकालेंगे हम नीचिक साइड को इस तरह निशेंद लादेंगे यहां पर हम उंगली रखे हम इस तरह निशेंद लादेंगे यहां पर हम उंगली रखे हुआ है कि इस तरह निशेंद लादेंगे यहां पर हम उंगली रखे कि अधिट इस तरह से हम टाक्स का नाप लेंगे दूसरे साइट को अब हम इसके स्टिचिंग करेंगे यह में इस तरह से पकड़ कर यहांसे स्टिचिंग करेंगे और इस तरह से हम भी टाक्स लगेंगे यहां बरबर पकड़ के वह यहां पाव पाव इंच पे और यहां अपना पावन एक पावन एक इंच पे निशन लगेंगे स्टिचिंगे पावन पावन एक और बावन एक पावन पावन एक इंच पर एक करेंगे यहां वहां भी यहां झाल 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 इस तरह से यहाँ भी इतक स्तेयर वाचर इस तरह से टक्स ताहर होगा रहाँ यहाँ पे कटर जैसे जोलाएगा हम दूसरे पार्स को भी इस पर भी वैसे टक्स लगेंगे जो हमने टक्स करना अपलिया है मापे भी हम टक्स लगेंगे इस तरह से हमने दूसरे वाले को भी टक्स किसी लगे देदी यह अमरे दोनों पार्स टक्स किसी लगे हो भी है टक्स देने के बाद हमें आपे थोड़ा से आदा एंच उपर इस तरह से शिप देंगे दोनों साइड को भी ताकि हमरी यह पट्टे चीज़ बठे इस तरह हम इसको कट करेंगे अब हम जो मरे क्रस पर्टी है इसको जाइन करेंगे इस तरह सुठा की यह सी सी ले देनी दूसरे साट की में इस तरह से जाइन करेंगे इस तरह से ले देंगे अब हम क्रास पर्टी को इस तरह से फोल करके शिले देंगे या फिर क्रास पर्टी को इस तरह से पर्टी जाइन करके उसको अंदर के फोल करके शिले देंगे इस तरह से ले देने के बाद हम इस तरह से पर्टी के में आपके पर्टी लें रूनिगे वह यहां पर शिलाए देंगे यह और यह कुरास पत्टी जाइन करने के बाद अब हम उकलुक की पत्टी जाइन करेंगे जो हम राइट साइड है उसको हम नेची के और से इस तरह से पत्टी फोल्ड करके लगेंगे कि अ कि अ कि अ कर देंगे कर देंगे अब हम इसको इस तरह से ओपर के और फोल करके लेंगे कि इस तरह फोल करके यहां पर सिलाइद देंगे और यहां पर आए करेंगे कि लेप्ट साइड को हम उपर के और से जोड़के अंदर के और फोल करेंगे हम इसको इस तरह से फोल करके पूरी पट्टी अंदर के और फोल कर लेंगे गए कि फ्रेंट की हुकलूक पट्टी लग चुकी है अब हम बैक साइड को टक्स देंगे और कमर पट्टी लगाएंगे यहां बैक साइड है बैक साइड का में सेंटर है सेंटर से चार इंच फिदर और चार इंच ओधर दूसरे साइड को हम टक्स लगाएंगे चाड़े तीन इंच उपर के और आधा इंच का टक्स लगाएंगे इस तरह से तरह से तुसरे साइड को हम टक्स लगाएंगे अभी हमने कमर पट्टी लिए दे रेंच की तो हम राइड साइड से इस तरह से चाइड करेंगे इस तरह जोइन कने बद इजो अब आगे हम इंदर पट्टी के वर मोड के यह पेक्सी लए देंगे अब हम इस तरह से अंदर के और फोल करके यह पेक्ना रपेक्सी लए देंगे इस तरह से लए देंगे इस जो यहां पर हम हीमिंग करेंगे अब हम धोनों शोल्डर जोडेंगे फरांट और बेक्साइड के हम दोनों shoulder joint करेंगे इस तरह से back side के red side के उपर यह हम front side का यह red side और यह red side दोनों हमने समने रखें इसको इस shoulder joint करेंगे दुसरा वाला भी इससे तरह हम joint करेंगे दो वार से लेले लेड़ करेंगे स्लू को पहले हम इस तरह से फोल करके बॉटम के और फोल करके हम इस तरह से चलाए देंगे यहां पर बाद में हम इसले निकल के यह पी हमिंग करेंगे अब हम स्लू जाइन करेंगे तरह से लेड़ देंगे दुसरे वा लेड़ स्लीव जाइन करेंगे इस तरह से राइड साइड को पर स्लीव के राइड साइड रखकर हम जाइन करेंगे क्वच्च्च्च्च्चंट अब मिस्की फिटिंग करेंगे परे दोने पर जोइन कर लेंगे बार के और से इस तरह से रेड़ साइड से हम बार के और से फिल दोनों पर जोइन कर लेंगे दोने साइड से अब में इसकी फिटिंग करेंगे इसको उल्टा करेंगे इस तरह सुसको रखने के बाद अब हम बाजी की फिटिंगे साढ़े पाची इंच यहां प्याम साढ़े पाची इंच पीनिशन लगाएंगे जेश्टे शिटिस यहां वारी उगलुक की पट्टी छोड़ के हम यह से नपलेंगे चेट इसका वन फुर्टे 9 इंच 9 इंच पीनिया पे निशन लगाएंगे कमारे 10 इंच साथ इंच पीनिया लगाएंगे इस तरह सिसको यह पिसी लए देंगे यह बिया हो ऐसी फिटिंग करेंगे साई साथ इंच साथ वाएंगे दूएंगे शेफ, बास्वाएंepend När फिश्वों यह बिली है साथ निवाएंगे झाल झाल इस तरह से फोर्टक्स ब्रॉट्स त्यार यहां पर हम पाइपिंग लगाएंगे अगर आपको मेरा वीडियो पास्न आया तो लाइक कीजिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल थेंक्यू फोर वाचिंग मैं वीडियो अजा झाल